Good morning all of you. Class 8th exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर जो third, the base of a an isosceles triangle is 4 by 3 centimeter. The perimeter of the triangle is 482 by 15 centimeter. What is the length of either of the remaining equal side? Equal side निकालनी है। आइसो आइसोस्केल्स ट्रायंगल या A B C isosceles triangle होता है समद्विबाहु त्रिभुज जिसकी दो साइड इक्वल हो। हमने इक्वल साइड निकालनी है। सपोज करो यह साइड एक्स सेंटीमीटर है तो यह भी एक्स है, तो इसमें लिखेंगे हम let same length of triangle is x centimetre. और पैरामीटर होता है सभी का जोड़, इसका इसका तीनों का जोड़, पैरामीटर दिया उसने इतना। Now parameter लिखेंगे इसमें, पैरामीटर is equal to है चार से दो बटे पंद्रह। पैरामीटर क्या होता है सभी का जोड़, एक्स जमा में एक्स जमा में बेस कितना उसका, बेस दिया चार बटे तीन, तो पंद्रह चौके साठ और दो बैसठ बटे में पंद्रह। जोड़ो इसको, एक्स और एक्स कितने हो गए दो एक्स इज इक्वल टू है sixty two by fifteen minus के चार बटे तीन। अब इसमें दो एक्स इज इक्वल टू है एलसीएम कितना हो गया इसका, एलसीएम हो गया पंद्रह, पंद्रह से इसको डिवाइड करेंगे एक, सिक्सटी टू माइनस थ्री से इसको डिवाइड करेंगे फाइव, और फाइव की फोर की गुणा करेंगे तो ट्वेंटी, तो two x is equal to है, लेस कर दो इसको तो ये आ गया फोर्टी टू बाई के फिफ्टीन। अब यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकालनी है हमने, दो मल्टीपल है तो इस साइड में जाके ये डिवाइड हो जाएगा, यानी कि नीचे आएगा डिवाइड में, तो दो से इसको काट दें, दो दूनी चार, दो एकम दो, यानी कि इक्कीस बटे पंद्रह। ये तीन पर कटा है, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पंजे पंद्रह, तो सात बटे पाँच सेंटीमीटर उसकी इक्वल साइड आएगी। तो यहाँ लिखेंगे लेंथ ऑफ इक्वल साइड, दो साइड इक्वल होती हैं तो वो होगी seven by five centimetre. Next question है इसमें क्वेश्चन नंबर जो फोर है, sum of two number is ninety five, दो संख्या उनका जोड़ है पचानवे। If one is exceed the other by fifteen find the number. दूसरा जो नंबर है उन दोनों में जो डिफरेंस है वो पंद्रह का डिफरेंस है, तो दोनों का जोड़ कितना है पचानवे। एक जो संख्या है दूसरी संख्या में उनके अंदर जो डिफरेंस है वो पंद्रह आ गया, यानी कि एक संख्या यदि दस है तो दूसरी पच्चीस है। इस प्रकार है। ये देखो कैसे करेंगे।
इसके अंदर लेट फ़र्स्ट नंबर एक्स लिया हमने, दूसरा जो नंबर है वो इससे पंद्रह अधिक है या पंद्रह इसमें कम कर सकते हैं हम, तो एक्स जमा में पंद्रह ये हो गया। इन दोनों का जो जोड़ है वो पचानवे है, यहाँ लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, दोनों को जोड़ दो, एक्स जमा में एक्स जमा में पंद्रह बराबर है पचानवे, तो ये दो एक्स हो गई, दो एक्स जमा में पंद्रह बराबर है पचानवे। यहाँ पे देखो दो एक्स बराबर है नाइन्टी फाइव माइनस के fifteen, two x is equal to है zero eight, x is equal to है एट्टी बाई ये टू यहाँ मल्टीपल है तो यहाँ पे डिवाइड, एक्स की वैल्यू कितनी आएगी फोर्टी। तो फ़र्स्ट नंबर आ गया, तो फ़र्स्ट नंबर कितना हो गया इसमें फोर्टी, सेकंड नंबर, सेकंड जो नंबर है वो कितना हो गया फोर्टी प्लस फिफ्टीन, तो कितना हो जाएगा इसमें ऐड करेंगे तो हम ये हो जाएगा फिफ्टी फाइव। तो इसके ये आंसर आ गए। इसको करने का दूसरा तरीका भी है, जैसे इस प्रकार कर सकते हैं हमें सेकंड रूल के हिसाब से ऐसे कर सकते हैं हम, let first number x, second number पचानवे में तो एक्स घटा दिया, उसने कहा कि दो संख्याओं का योग सपोज करो बारह है, एक संख्या पाँच है तो दूसरी संख्या बारह में से पाँच घटा दें तभी तो आएगी। एक संख्या हमने एक्स ली, उन सभी का जोड़ पचानवे है, पचानवे में तो एक्स घटा दिया तो ये दूसरी संख्या आएगी। अब यहाँ लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एक्स, दोनों को इक्वल करेंगे हमें नाइन्टी फाइव माइनस एक्स, ये संख्या इसमें दोनों में पंद्रह का डिफरेंस है, यहाँ पर हमने पंद्रह जोड़ दिया, ये संख्या पंद्रह कम है इससे तो इसमें पंद्रह जोड़ दिया, इक्वल हो गई। एक्स को इस साइड में लिया पंद्रह को इस साइड में लिया एक्स जमा में एक्स और नाइन्टी फाइव माइनस पंद्रह, तो ये हो गया दो एक्स बराबर है अस्सी, तो एक्स बराबर है ये दो यहाँ पे मल्टीपल है इस साइड में जाके डिवाइड, वही आ गया चालीस। तो फर्स्ट नंबर कितना आ गया चालीस, सेकंड नंबर नब्बे में से चालीस घटा दिए, पचानवे में से सॉरी पचानवे है, पचानवे में से चालीस घटा दिए पचपन। तो ये इसका सेकंड रूल था। ये क्वेश्चन आपने करने हैं। अगला क्वेश्चन है इसमें क्वेश्चन नंबर जो फाइव है, two number are in ratio, दो नंबर है उनकी रेशो है five ratio three, if they differ by eighteen, उन दोनों का जो डिफरेंस है वो एटीन है, what are the number. देखो फर्स्ट नंबर लिया हमने, इसमें रेशो दी उसने, ratio is equal to five ratio three, तो लेट फर्स्ट नंबर लिखेंगे हम, फर्स्ट नंबर फाइव एक्स है, तो सेकंड नंबर क्या होगा, सेकंड नंबर हो गया थ्री एक्स। रेशो को हमने एक्स में कन्वर्ट कर दिया, इन दोनों का जो डिफरेंस है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन पाँच एक्स माइनस के थ्री एक्स, दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना है, दोनों का डिफरेंस है अठारह, तो इसको अठारह के बराबर रख देंगे, तो ये बच गया दो एक्स बराबर है अठारह, एक्स से एक्स की वैल्यू निकालनी है, टू डिवाइड हो जाएगा नौ, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी इसमें नौ। तो फर्स्ट नंबर क्या होगा, रेशो में रखेंगे इसको, यहाँ एक्स की वैल्यू यहाँ रखेंगे हम, इसमें यहाँ पर रखेंगे। तो फर्स्ट नंबर हो गया, फर्स्ट नंबर है इसमें फाइव एक्स यानी कि पाँच गुणा में नौ यानी कि पैंतालीस, और जो सेकंड नंबर है वो हो गया तीन एक्स है, तो तीन गुणा में नौ, नौ तिया सत्ताईस। अब इनकी रेशो देखो, रेशो निकाल लेंगे तो पैंतालीस रेशो सत्ताईस है, यानी कि पाँच और तीन की रेशो आनी चाहिए। देखो ये कै पे कटा है, तीन पर काट देंगे वाइन है, तीन एकम तीन, तीन पंजे पंद्रह, रेशो न्यू की न्यू तीन नीम सताईस, फिर तीन पर कटा है, तीन पंजे पंद्रह, तीन तिया नौ, सेम है ना। तो ये इसको सेटिस्फाई करने के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है, three consecutive integer add up to fifty one, what are the these integer. Consecutive होता है क्रम में, यानी कि तीन संख्या है क्रम में है वो, उन सभी का जोड़ कितना इक्यावन है। मान लिया एक संख्या पाँच है तो दूसरी संख्या छह लेनी है, तीसरी संख्या सात लेनी है, क्रम में लेनी है हमने। तो इसको कैसे करेंगे, इसमें हमने संख्या लेंगे, लेट फर्स्ट नंबर लिया हमने, फर्स्ट नंबर एक्स ले लिया, तो सेकंड नंबर क्या होगा इसमें, सेकंड नंबर होगा एक्स प्लस वन, और थर्ड नंबर क्या होगा इसमें, एक और जोड़ देंगे यानी कि एक्स प्लस टू। यह संख्या पाँच है तो इसमें पाँच में एक जोड़ दिया तो छः हो गया, फिर पाँच में दो जोड़ दिया तो इस प्रकार से आएंगे। हर एक संख्या में एक एक जोड़ता है, या तो इसमें दो जोड़ेंगे या फिर इसमें एक जोड़ देंगे। अब तीनों का जो जोड़ है वो कितना है इक्यावन। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एक्स जमा में एक्स जमा में एक, एक्स जमा में दो, ये हमने तीनों ऐड कर दिया और इसको कर दिया इक्यावन के बराबर। एक दो तीन, तीन तो एक्स हो गए इसमें, एक और दो तीन ये हो गए फिफ्टी वन। तीन को राइट हैंड साइड में ले गए, तीन एक्स बराबर है इक्यावन माइनस के तीन, तो ये हो गया तीन एक्स बराबर है, यहाँ घटा दिया हमने फोर्टी एट, एक्स बराबर है फोर्टी एट बटे में तीन, तीन यहाँ पे डिवाइड हो गया, तीन एकम तीन, तीन छः अठारह, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी सोलह। तो फर्स्ट नंबर कितना हो गया इसमें, फर्स्ट नंबर हो गया इसमें सोलह, तो सेकंड नंबर कितना हो गया इसमें एक और जोड़ दो सत्रह हो गया, थर्ड नंबर कितना हो गया इसमें एक और जोड़ दो अठारह। इन तीनों का जो जोड़ है वो कितना होना चाहिए, इक्यावन होना चाहिए। जोड़ के देख लो, आठ और सात पंद्रह, पंद्रह और छः इक्कीस, दो ऐसे लोगे, एक दो तीन, तीन और दो पाँच। तो ये थे, ये क्वेश्चन आपने करने इसके complete. Thank you, have a nice day.